अस्सलाम वालेकुम। अॼु मां तव्हां सां शेयर कयां थी त बॉयज़ जो कुर्तो जॾहिं सिबजे त उनखे बटण वारी पट्टी ऐं काज वारी पट्टी कीअं हणिजे, ठीक है। ये किसी की रिक्वेस्ट थी कि ये लगाना सिखाएं, तो ये कुर्ता मैं बना रही हूँ बॉयज़ का, तो इसकी button patti और जो ऊपर काज वाली पट्टी आएगी वो कैसे लगेगी। तो सबसे पहले तो ये एक कटा हुआ फ्रंट है मेरे पास। अब ये जो कट लगाएंगे ये पूरे सेंटर में नहीं लगाना, ठीक है। ये जेको असां कट है वहाँ वो पूरे सेंटर में ना हणो। इसको फोल्ड करके मैं आपको दिखा देती हूँ। इसको मैं पूरा फोल्ड करती हूँ कपड़े को, जो कटा हुआ पीस है मेरे पास, तो आप देखेंगे कि ये जो कट है वो पूरे सेंटर में नहीं है, ये देखिए, ठीक है। इसमें जिस तरफ हम बटन वाली पट्टी लगाएंगे उसको थोड़ा सा बढ़ा के काटेंगे और जिसमें हम काज वाली पट्टी लगाएंगे उसको हम थोड़ा छोटा काटेंगे। तो ये ऐसे अगर इसको मैं यहाँ से पूरा कर देती हूँ, ठीक है। हिनखे मां विच तां ॾिसो पूरो थी कयां, हिनखे डबल थी कयां, ॾिसो त कीअं खुटल आहे। ये जब मैंने इसको डबल कर लिया तो ये पूरा नहीं है, ठीक है। सो काज वारी बटण वारी जेका पट्टी हूंदी उहो वारो साइड असां हाणे हीअं थी मां रखां। ये है काज वाला साइड, ये थोड़ा सा मैंने इधर बढ़ा के काटा है और ये है सॉरी ये button patti वाला साइड है, इसको बढ़ा के काटा है और ये काज वाली पट्टी लगाने का है, इसको थोड़ा सा कम करके काटा है। त ही जेको कट आहे पूरे सेंटर में न ईंदो, ठीकु आहे। सो सभिनी खां पहिरियों असां रेडी कंदासीं हिन जी बटण वारी पट्टी, जिसमें बटन लगेंगे उस पट्टी को सबसे पहले हम रेडी करेंगे। लेकिन उससे भी पहले इसमें हम लगाएंगे दो कट। कट आप देख लीजिएगा, असां हिनखे ॿ टुक ॾींदासीं, उहे मां तव्हांखे ॾेखारियां थी। उम्मीद आहे तव्हांखे क्लियर नज़र ईंदो हूंदो। अब ये देख लें, इसको मैंने इस तरह से थोड़ा सा तिरछा इधर और थोड़ा सा इधर, दोनों जो पट्टियां जिस तरफ लगेंगी बीच में ये ऐसे पॉइंट सा बन जाएगा, ठीक है। विच में हे हिकिड़ो ईअं टिकड़ो ठही पवंदो, तिकोना सा पॉइंटेड एक पीस होगा। बाकी दोनों साइड पे जो है मैंने इसमें कट लगा दिए हैं, ये देखिए, ठीक है। सो हाणे सभिनी खां पहिरियों जेका असांजी बटण वारी साइड जी पट्टी आहे उनखे असां स्टार्ट था कयूं ठाहिण। एक इंच से ये थोड़ी सी ज़्यादा ही पट्टी मैंने ली है। सीधी साइड जो कुर्ते की है उस पर हम इसको रखेंगे और एक लंबी सिलाई लगा लेंगे यहाँ तक, जहाँ तक हमने इसको काटा है इस कट तक हम इसकी सिलाई कर लेंगे। जेसि ताईं असां टुक हणियो आहे मथां खां वठी असां हेठि ताईं सिलाई हणंदासीं। और हमेशा ये चीज़ याद रखें कि पट्टी जब भी लगाएं तो ऊपर से भी थोड़ी सी बढ़ी हुई छोड़ें, नीचे से भी, क्योंकि सिलाई में कम ज़्यादा हो सकती है, तो बाद में अगर ज़्यादा होगी तो हम इसको काट के पूरा कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं इस पर एक सीधी सिलाई लगा लेती हूँ। ये सीधी सिलाई मां हणी आई आहियां। ये धागे वगैरह जो भी हो वो काटते जाएं ताकि फिनिशिंग रहे। और ये आप देखें कि इस तरफ से थोड़ी सी बढ़ी हुई है, इधर से भी पट्टी बढ़ी हुई है, ठीक है। सो ये सीधी असां हिनखे टोपो ॾिनोसीं, सिलाई कईसीं, ऐं हाणे हिनखे असां बैक साइड ते मोड़ींदासीं। इसको बैक साइड पे मोड़ के चाहें तो इस्त्री कर लें और नहीं तो इस तरह से आप उसको दबा के सीधा कर लें और फिर इसके ऊपर हम सिलाई करेंगे, ठीक है। सो हिन पट्टीअ खे असां ईअं सिधो कयोसीं, हीअ बैक साइड ते हली वई। त असां हाणे हिन जे मथां बिल्कुलु किनारे ते बि टोपो ॾींदासीं ऐं हिनखे अंदरि मोड़े करे बि टोपो ॾींदासीं। इसके ऊपर दो सिलाइयाँ आएंगी। पहली सिलाई तो हम इस तरह से एक सीधी सीधी दे देंगे ऊपर ताकि ये फिक्स हो जाए। फिर इसको उल्टा करके इस पट्टी को हम अंदर की तरफ मोड़ के एक सिलाई और कर लेंगे, ठीक है। सो मां इहे ॿई सिलायूं कंप्लीट करे वरी तव्हां सां शेयर थी कयां। ये ॾिसो, ये धागा कटियूं था। अच्छा, ये जो कपड़ा जो बढ़ा हुआ है उसको अभी नहीं काटना है, इसको रहने देना है, ठीक है। और पीछे से मैंने इस तरह मोड़ कर सिलाई कर ली और नीचे से भी मोड़ लिया, जो बढ़ा हुआ हिस्सा था थोड़ा सा काट लिया और बाकी को मोड़ के सिलाई कर दी। वधियल पट्टी हुई न, त उनखे मां कुझु कटे हिसो ऐं बाकी मोड़े करे सिलाई करे छॾी आहे। सो हिन जी हिन महिल शकिल आहे ईअं, अभी इसकी ऐसी शक्ल है, ठीक है। ये बटन वाली पट्टी हमारी रेडी हो गई। यहाँ पे हमने दो कट लगाए थे, एक वाले कट पे हमने सिलाई कर ली है, दूसरा वाला कट अभी बाकी है। उसके लिए ये पट्टी है, मैंने ली है साढ़े तीन इंच चौड़ी, साढ़ा टे इंच वेकरी पट्टी मां खई आहे। ये आप देख लें, आप अपने हिसाब से पतली पट्टी चाहें चौड़ी चाहें ले सकते हैं। मैंने साढ़े तीन इंच ली है, ये देखिए पूरे साढ़े तीन इंच, ठीक है। सो इनखे असां डबल करे ऐं निशान कंदासीं। टेलर के पास आप देखते हैं, इस तरह साइड खोलींदासीं असां। ये देखिए, इसको हमने ऐसे रखा कि ये निशान जो है वो ऊपर हो और इसको इसके नीचे रखेंगे इस तरह, ठीक है। ही असां बैक साइड खां हणणु शुरू कंदासीं। इसमें भी यही करना है कि थोड़ा सा बढ़ा हुआ छोड़ें, थोरो वधियल छॾो ऐं हिनखे इन कट ताईं टोपो ॾींदासीं। ये जो कट हमने एक लगाया था, इन कट ताईं, इन टुक ताईं असां हिन जी सीधी सिलाई करे वेंदासीं। पहिरियों इहा सिलाई कंप्लीट कयूं।
सिलाई मां हिन जी करे वरिती आहे, ये देख लें, इसकी सिलाई हो गई, पट्टी नीचे है। अब हम इसको करेंगे फ्रंट पे फोल्ड, सामने की तरफ इसको ले आएंगे और इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे, ठीक है। असां हिनखे साम्हूं खणी ईंदासीं ऐं जीअं असां पहिरियों वारी पट्टीअ खे फोल्ड कयो हो ईअं असां हिनखे फोल्ड कंदासीं। सो सभिनी खां पहिरियों त हिन ते विझूं था निशान, ठीक है, इस पे निशान डाल लेंगे या इस्त्री करना चाहें इस्त्री कर लें ताकि ये फिक्स हो जाए और कपड़ा जो है हमारा इधर उधर ना हो। इस्त्री करण सां या हीअं निशान विझण सां हिकिड़ो सिधो थी वेंदो आहे कपिड़ो ऐं पोइ तंग न थींदा आहियूं असां हुनखे सिबण महिल। इहो थी वियो सेट। हाणे हे असां हिन जे मथां सिलाई कंदासीं। ये देखिएगा ध्यान से कि इसको तो हमने सेट कर लिया ना, ये अंदर की तरफ होगा। इसको डबल करके अब इस पे हम निशान डालेंगे। जो हिस्सा हमें मोड़ना है अंदर उसको आप इस तरह से या तो इस्त्री कर लें या ऐसे आप उसको मोड़ के निशान लगा लें। ये देखिए, ये इस पे निशान आ गया। हिनखे असां मोड़े वरितोसीं। हाणे ही अंदर साइड ते रखंदासीं, ये इस अंदर की साइड पे आएगा और ये इसके ऊपर आएगा। ये हम इस तरह इसके ऊपर रख के सिलाई कर लेंगे ताकि जो नीचे वाला जोड़ है वो इस ऊपर वाली सिलाई में छुप जाए, ठीक है। सम्झ में आयो? ॾिसो हिनखे खोलियूं था, हीअ पट्टी असां हिन ते निशान हणी प्रेस करे सिधो कयोसीं। हिनखे असां निशान हणियो आहे त असांखे केतिरो हिसो अंदरि मोड़णो आहे पट्टीअ जो, उनखे असां निशान हणंदासीं, ठीकु ठीकु। ऐं उन खां पोइ असां हिनखे शुरू में फोल्ड कयोसीं न, त असांजो पुराणो निशान लॻल आहे। अब इसको हम इस तरह से सिएंगे कि ये हमारी नई सिलाई जो है वो इस पुरानी सिलाई के ऊपर आ जाए और ये छुप जाए। फिर जब हम यहाँ पहुँचेंगे नीचे, ही ॾिसजो जॾहिं असां हीअ सॼी सिलाई करे ईंदासीं, सिलाई थींदी वेंदी ऐं असां हिते हेठि ईंदासीं त पोइ असांखे छा करिणो आहे, पोइ असांखे हिनखे हल्को फोल्ड करे, ये देखिए, और चौकोर सिलाई करनी है। इस तरह हम इसको फोल्ड कर लेंगे। ये फिर ये सिलाई इस तरह से इसके ऊपर एक स्क्वायर सा बना लेंगे। तो ये कंप्लीट करती हूँ मैं, फिर आपके साथ शेयर करती हूँ। उम्मीद है आपको समझ में आ रही होगी। कोशिश त मां पूरी कई आहे तव्हांखे सम्झाइण जी, त अलाह करे मां पंहिंजी कोशिश में कामयाब थियाँ त तव्हांखे इहो सम्झ में अची वञे, ऐं जेकॾहिं न त तव्हां ईअं बि करे सघो था। अच्छा, एक और आइडिया अभी आपको मैं दे देती हूँ। ही पिन्स आहिनि मां वटि, अगरि तव्हां सेफ्टी पिन बि विझी सघो था या कॉमन पिन बि विझी सघो था, ठीक है। इसको इस तरह से आप रखें और ये देखें कि button patti जो है इसके बिल्कुल सेंटर में होनी चाहिए। ये जो बटन वाली पट्टी हमने लगाई थी पहले, वो इस ऊपर वाली पट्टी के पूरे सेंटर में होनी चाहिए। फिर आप इसमें पिन लगा लें ताकि जब आप नीचे ये स्क्वायर बनाएंगे ना तो कपड़ा खिसकेगा नहीं। इसको मैं दो जगह पे पिन्स लगा लेती हूँ।
अब ये स्क्वायर जो यहाँ बनेगा वो कहीं नहीं जाएगा, ये पूरी सिलाई इस तरह से आएगी, ठीक है। और यहाँ पे आके इसको हम ऐसे मोड़ लेंगे यूं, और फिर जैसे हम नीचे स्क्वायर सा बना लेते हैं एक कुर्तों पे, वो हम बना लेंगे। तो अभी हम इसको करते हैं कंप्लीट। सो ये पट्टी में हणी छॾी आहे, पट्टी लग गई इस पे। इसकी चौड़ाई डिपेंड करता है कि आप कितनी रखते हैं, ठीक है। तो मैंने ये तकरीबन डेढ़ इंच चौड़ाई रखी है सिलाई के बाद, डेढ़ इंच। ये ॾिसो ही पट्टी, ये जेको स्क्वायर मां तव्हांखे चवां पई, ये स्क्वायर असां मथां ठाहींदा आहियूं, ठीक है। स्क्वायर बनाते हैं, कभी हम इसको नीचे से ट्रायंगल भी कर लेते हैं, पॉइंटेड भी, मर्जी है वो अपनी जिस तरह रखना चाहें। तो मेरा तरीका ये है पट्टी लगाने का। अब जब मैं इसमें गले की पट्टी लगाऊंगी और इसको जोड़ लूँगी, तब ये मैं इसकी ट्रिमिंग कर लूँगी शेप के हिसाब से, ठीक है। जीअं गिची कटियल आहे उन हिसाब सां ट्रिमिंग करे वठबी ऐं हे शोल्डर्स ॻंढे उन खां पोइ हिन जी गिचीअ जी पट्टी लॻंदी जेका राउंड गिचीअ में। तो मूंखे उम्मीद आहे तव्हांखे सम्झ में आयो हूंदो। कमेंट ज़रूर कीजिएगा, बताइएगा कि ये आपको आसान लगा, समझ में आया, मैंने ठीक से समझाया कि नहीं समझाया। सो ॿुधाइजो ज़रूरु, तव्हांजा कमेंट्स ॾाढा इंपॉर्टेंट आहिनि, ॾाढा कीमती आहिनि। ख़बर पवणु घुरिजे त मुंहिंजो सम्झाइण जो तरीक़ो सही हुयो न हुयो, तव्हांजी तसली थी जीअं तव्हां चाहियो पिया उअं ई तव्हांखे ॾिसण लाइ मिलियो आहे या न मिलियो आहे। तो मूंखे इंतज़ार रहंदो तव्हांजे कमेंट्स जो। खुश हुजो, आबाद हुजो। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको प्लीज़ शेयर ज़रूर करें, लाइक करें, दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि औरों को भी अगर इसका कोई फ़ायदा है तो वो उनको भी मिल जाए। और आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस तरह की वीडियोस में बनाती रहती हूँ तो आपके लिए आसानी हो जाएगी और मेरे लिए तो खुशी की बात होगी अगर आप सब्सक्राइब करें। हमेशह चवंदी आहियां प्यार सां कमु कयो, पंहिंजी ॿोलीअ सां प्यार कयो, पंहिंजे टाइम जो सही इस्तेमालु कयो। इंशाअल्लाह असां वरी कंहिं ॿी कम जी वीडियो सां मिलंदासीं। तेसि ताईं अलाह वाही।